दिल्ली से सटे गाजियाबाद के नाम को लेकर एक बार फिर बवाल शुरू हो गया है। सोमवार की रात हिन्दू रक्षा दल के सदस्यों ने पूरे शहर में जिले के नाम दूधेश्वर नगर का पोस्टर लगा दिया। जहां जहां जिले के नाम वाला बोर्ड लगा था, उन सभी बोर्ड पर गाजियाबाद की जगह पर दूधेश्वर नगर लिखा। सुबह होते ही यह खबर जंगल की आग की तरह फैल गई। इससे बवाल मचा तो आनन फानन में हरकत में आई पुलिस और नगर निगम के कर्मचारियों ने कुछ बोर्ड से यह पंपलेट हटा दिया। बता दें कि गाजियाबाद जिले के नाम बदलने की मांग लंबे समय से चल रही थी। इसके लिए स्थानीय लोगों और विभिन्न सामाजिक संगठनों ने शासन और प्रशासन को ज्ञापन भी दिए हैं। अब हिन्दू रक्षा दल की महिला विंग ने एक कदम आगे बढ़ते हुए शहर में लगे सभी बोर्डों पर लिखे गाजियाबाद शब्द के ऊपर दूधेश्वर नगर का पंपलेट चिपका दिया। इसके बाद हिन्दू रक्षा दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष पिंकी चौधरी ने बयान भी दिया है। उन्होंने कहा कि गाजियाबाद जिला राष्ट्रीय राजधानी से सटा हुआ है और नाम सुनकर ही लगता है कि शायद यह कोई मुगल सल्तनत का हिस्सा था, जबकि ऐसा कभी नहीं रहा। इसे कोई भी सनातनी बर्दाश्त नहीं कर सकता। पिंकी चौधरी ने कहा कि पवित्र दूधेश्वर नाथ मंदिर गाजियाबाद की पहचान है, इसलिए उन्होंने गाजियाबाद का नाम भगवान दूधेश्वर नाथ के नाम पर रखने की पहल की है। इसी के साथ पिंकी चौधरी ने पोस्टर लगाने की जिम्मेदारी लेते हुए कहा कि उनकी टीम में महिला विंग ने यह काम किया है। आगे उन्होंने कहा, उनकी यह मांग आगे भी जारी रहेगी और इस तरह के कार्यक्रम होते रहेंगे। उधर हिन्दू रक्षा दल के सदस्यों का कहना है कि गाजियाबाद प्रशासन से कई बार आग्रह किया गया, लेकिन जब प्रशासन ने कोई सुनवाई नहीं की तो उन्होंने संगठन ने यह कदम उठाया है। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।